Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Wildlife के बारे में। Wildlife के बारे में क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, उस चीज को समझो। आपके chapter का सेकंड पिलर यहां से स्टार्ट होता है। chapter में अभी तक आपने जो चीजें पढ़ी तो वो आपको Natural Vegetation के बारे में बताती थी कि किस तरह से आप देखोगे तो diverse variety of vegetation is found in our country. Evergreen, semi evergreen, dry deciduous, moist deciduous, फलाना फलाना, मतलब बहुत सारा था ना, माउंटेन था और मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये सारे आपको देखने को मिले, जानने को मिले। अब जब इतना सारा वेजिटेशन है आपके देश में, तो इस वेजिटेशन के हिसाब से क्या है, दिखती बात है कि Wildlife भी वेरी करने वाली है। सवाल, सर Wildlife क्या होती है? अभी आप बोलोगे सर आप class 11th में आ गए, आप इतना भी मत समझो हमारे को ऐसे कि Wildlife ही नहीं पता होगी, लेकिन फिर भी क्या कर रहे हैं हम, जीरो से लेके चल रहे हैं ना, तो Wildlife भी बताता हूं। Wildlife में क्या है, जैसे आपने देखा होगा, देखा होगा से पहले जरूरी जानना है कि कहां देखा होगा। तो जैसे जू में, नेशनल पार्क में अगर गए होंगे घूमने, तो आपने वहां शेर देख लिया होगा, बाघ देख लिया होगा, ठीक है, जो टाइगर है वो देख लिया होगा, भालू देखा होगा, ठीक है, तो अलग-अलग तरह के आपने जानवर देखे होंगे। अभी अलग-अलग तरह के जानवर जो आपने पैसे दे के देखे हैं ना, ये ठीक सिचुएशन आज से 100 साल पहले क्या होती थी पता है आपको? आज से 100 साल पहले लोग पैसे दे देंगे कि भैया शेर ना दिखे बस। क्यों? क्योंकि रोड पे चलते गांव में लोगों को शेर दिख जाता था, रोड चलते लोगों को क्या दिख जाता था, कहीं भालू दिख गया, कहीं चीता दिख गया, ऐसे जानवर दिख जाया करते थे। तो आज ये सिचुएशन इतनी बदल क्यों गई, कभी सोचा है? ठीक है, एक समय पे, आ, ये जो अर्थ था, एक समय पे क्या, पहले अगर देखा जाए तो हमसे पहले जानवर हुआ करते थे, Wildlife हुआ करती थी, हम तो बाद में आए, लेकिन हम ह्यूमन बींग्स इतने, आ, कह सकते हैं कि इतने कनिंग है ना, हम लोमड़ी को कनिंग बोलते हैं, लेकिन ह्यूमन बींग्स इतने कनिंग है कि हमने आने के बाद में जिनका ये ओरिजिनली प्लेनेट हुआ करता था, Wildlife को हमने डिस्ट्रॉय कर दिया, उनकी पॉपुलेशन बहुत कम कर दी हमने। तो उन्हीं सारी चीजों को हम chapter के इस पार्ट में पढ़ने वाले हैं, Wildlife वाले सेगमेंट में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं। I hope आपको यहां तक चीजें समझ में आई है। अब अगर जैसे देखें तो आपके टॉपिक में क्या-क्या है, तो it is estimated that about 4 to 5% of all known plants and animal species on the earth are found in India. ठीक है, focus on this figure. World में जितनी भी प्लांट और एनिमल की स्पीशीज पाई जाती है ना, जितने भी फ्लोरा एंड फौना पाया जाता है, उसका 4 से 5% जो है, ठीक है, 4 से 5% known plant and animal species जो है वो इंडिया में पाया जाता है। अब आप जरा इस चीज को इमेजिन करो, मतलब, इसको स्केल पे इमेजिन करने की कोशिश करो कि इतने सारे जानवर, एक छोटी सी चींटी से लगा के एक बड़े से हाथी तक, ठीक है, कितने सारे जानवर, कितनी सारी स्पीशीज होगी। इन सारी स्पीशीज में से 4 से 5% स्पीशीज जो है वो इंडिया में पाई जाती है। ठीक है, क्यों पाई जाती है? अब देखो डाइवर्सिटी कितनी ज्यादा है हमारे यहाँ। हम देखते हैं ह्यूमन बींग्स में डाइवर्सिटी, कल्चर में डाइवर्सिटी, लैंग्वेज में, रिलीजन में, ये तो सब सोशल एस्पेक्ट हो गया, रख दो एक कोने में। इसके अलावा देखोगे climate में डाइवर्सिटी, तरह तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन है, पढ़ा था हमने पिछले chapter में। फिर इसी chapter में आपको बताया वेजिटेशन में डाइवर्सिटी है, अलग अलग तरह का वेजिटेशन पाया जाता है। वेजिटेशन के साथ में आप क्या देखोगे कि अब जब climate अलग है, वेजिटेशन अलग है, तो वहां पर रहने वाले जो जानवर है ना, उनमें भी डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी। यही डाइवर्सिटी आपको ह्यूमन बींग्स में भी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशंस कश्मीर में अलग होती, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशंस केरला में, तमिलनाडु में अलग होती है, तो वहाँ के लोगों की आपको फिजिकल अपीयरेंसेस में भी डिफरेंसेस देखने को मिल जाएँगे। तो उसी तरह से अब दिखती बात है कि climate और वेजिटेशन वेरी कर रहा है, तो Wildlife भी variety of wildlife would be found here, ठीक है। बहुत ज्यादा तरह तरह के अलग अलग तरह के पेड़, अलग अलग तरह के पौधे देखने को मिलेंगे आपको। इसके पीछे रीजंस क्या है? तो वही डाइवर्सिटी ऑफ इकोसिस्टम। अब जब प्लांट लाइफ वेरी करता है, क्लाइमेटिक कंडीशन वेरी करता है, तो इकोसिस्टम में भी डाइवर्सिटी आएगी। मतलब जो उनका आ, पूरा कह सकते हैं कि किसी भी एक एनिमल को सर्वाइव करने के लिए जिस तरह का कह सकते हैं एटमॉस्फेयर, जिस तरह की इन्वायरमेंट चाहिए रहेगी ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊँ कि पोलर बियर भी पाया जाएगा हमारे यहाँ, ठीक है, पोलर बियर पाया जाएगा हमारे यहाँ, ठीक है, स्नो लेपर्ड पाए जाएँगे हमारे यहाँ। क्यों? क्योंकि जो क्लाइमेटिक कंडीशंस स्नो लेपर्ड को चाहिए रहती वो भी हमारे देश में, और उसके बाद में जो ट्रॉपिकल एरिया में जिस तरह के लेपर्ड पाए जाते हैं, जिस तरह का तेंदुआ पाया जाता है, लेपर्ड यानी तेंदुआ, तो वो भी पाए, पाया जाएगा हमारे यहाँ। क्लाइमेटिक कंडीशंस दोनों तरह की मिल गई, इको इकोसिस्टम जो है दोनों तरह के मिल गए, ठीक है। तो due to the diversity of ecosystem we are having diverse variety of plant and animal species. No doubt यहां तक चीजें क्लियर है, ठीक है। नॉट बाँध लो, एक गठान लगा लो, यहां तक हमारे समझ आ गया सर। आगे क्या है, लेकिन आगे एक स्टेटमेंट लिखा है, एक सवाल उठाता हूँ मैं, क्या, but but now there is a problem. आज एक समस्या है यहां पर। समस्या क्या है सर? समस्या सीधी सी ये है, सटीक सी समस्या ये है कि जो डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है ना, ठीक है, but now there is a problem कि ये जो डाइवर्सिटी इट इज ड्विंडलिंग, कम होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। ये डाइवर्सिटी आप एक, एक तरह से कह लो खतरे में है। जानवरों की स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई है, बहुत सारी, बहुत सारी कगार पे है बस कि खत्म होने वाली है। बहुत सारे पेड़ पौधे जो हैं वो वैनिश हो गए, गायब भी हो गए, पता नहीं कहां गए। तो उस तरह से ये सब कुछ हो रहा है। क्यों हो रहा है? तो उसके पीछे कारण क्या है? Over the years their habitat has been disturbed by human activities and as a result their number have dwindled significantly. तो ओवर the years क्या देखने को मिला कि ह्यूमन बींग्स ने उनके हैबिटाट पे हमला करना चालू किया। कैसे? तो ऐसा नहीं हम लक, लकड़ी वकड़ी लेके पहुँच गए, मतलब हम एक्सपैंड होते चले गए, हमने जंगल काट दिए खेती करने के लिए, हमने कंक्रीट के घर बना दिए, कहां जहाँ उनका घर हुआ करता था। अब दो मिनट के लिए सोचो, आपकी सोसाइटी, आपकी कॉलोनी में अगर कोई घुस जाएगा, ये सारे हाथी चीता भालू आ गए अगर आपकी सोसाइटी में, तो आप कहां जाओगे? आप या तो छत पर चढ़ जाओगे और छत पर कूद भी सकते हो नीचे। तो उस तरह से क्या है, हमने एनक्रोच किया उनके हैबिटाट पे, उनका जो एक सुंदर सा आशियाना हुआ करता था जंगलों में, उनको हमने खत्म कर दिया। अब वो कहां जाएँगे? जंगलों से बाहर जाएँगे, जंगलों से बाहर जाएँगे, सेफ नहीं रहेंगे, उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है, मतलब वो एक्सटिंक्ट होने लगे या फिर कह लो उनकी पॉपुलेशन के ऊपर खतरा होने लगा। Their numbers have dwindled significantly, बहुत कम हो गई उनकी पॉपुलेशन, ठीक है। There are certain species that are at the brink of extinction. Brink of extinction मतलब क्या है कि हम एक समय पे खूब हुआ करते थे, उनका भी हंसता खेलता परिवार हुआ करते थे, फला फूला करते थे, वो भी जानवर की बात कर रहा हूँ मैं, पेड़ों की नहीं, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि आज वही species they are on the brink of extinction, ठीक है, मतलब वो खत्म होने वाले, एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। जैसे एशियाटिक लायन के बारे में सुना है आपने? एशियाटिक लायन एक समय पे क्या है कि देश में बहुत ज्यादा पाए जाते थे, लेकिन फिर क्या है over the period of time जो शेर है, बब्बर शेर, ठीक है, जिसे देख के मजा आ जाता है, वो कहां सिर्फ गुजरात के गिर नेशनल फॉरेस्ट तक सीमित रह गए। तो उस तरह से क्या है कि एशियाटिक लॉयन की बात कर लो आप, बंगाल टाइगर की बात कर लो आप, वन हॉर्न राइनोसोरस की बात कर लो आप, ये सारे एनिमल्स जो हैं, सारी स्पीशीज जो हैं, आज they are on the brink of extinction. अब इन सारी चीजों के पीछे कारण क्या रहे हैं? तो some of the most important reasons for the declining of wildlife are as follows. तो ये कुछ कारण है। कुछ क्यों कह रहा हूं, देखो एक एक शब्द में मैं आपको एक एक कहानी बता सकता हूं। कुछ इसलिए क्योंकि there are n number of reasons, ठीक है, बहुत सारे कारण हैं जिन कारणों से क्या होता है कि Wildlife जो है वो डिक्लाइन हो रही है, वेजिटेशन जो है वो डिक्लाइन हो रहा है। लेकिन जो कुछ मोटे मोटे तौर पर हमें दिखता है तो वो मोटा माटी हम यहां पे देखने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या रीजंस है। पहला, Industrial and technological advancement brought about a rapid increase in exploitation, exploitation of forest resources. क्या होता है, लालच का कोई अंत नहीं होता है, सुना है ना इस चीज को आपने, वही चीज यहां पे हो रही है। कैसे, क्या समझाता हूं। पहले क्या है कि लकड़हारा जाता था, अपने सर पे क्या लग के ले जाता था, दिन भर का खाना लेके जाता था, दिन भर में एक दो पेड़ काटता था, वो एक दो पेड़ में उसका जीवन चल जाता था। आज क्या हुआ, आज आपके पास में इंडस्ट्रियल और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के चलते आपके पास ऐसी मशीन्स है, आपके पास ऐसे टूल्स है कि एक दो दिन में आप क्या कर सकते हो, पूरे के पूरे जंगल हेक्टर्स के जंगल को क्या कर दोगे, साफ कर दोगे। तो ये एडवांसमेंट क्या कर रहा है, एक्सप्लॉइटेशन की जो स्पीड है ना फॉरेस्ट रिसोर्सेज की, उसको ऐसा एसिलरेट करा है कि हम अंधे हो गए हमारी लालच को सेटिस्फाई करने के चक्कर में, और हमने बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा दिया, बहुत ज्यादा हैबिटाट डिस्ट्रक्ट कर दिया। और अब वो सारे पेड़ पौधे जब काट दिए आपने, जंगल उड़ा दिए रातों रात, तो वो जानवर कहां जाएंगे? आप आपके घर में लाके रहने से रहे, ठीक है, है दम तो ले आओ किसी एक शेर को अपने घर में पार के दिखाओ, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, ये ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण आप देख रहे हो कि डिस्ट्रक्शन हुआ यहाँ पे। फिर अगली चीज क्या है, more and more lands were cleared for agriculture, human settlement, roads, minings, reservoirs etcetera. दूसरा रीजन ये लिख सकते हो आप कि ह्यूमन नीड्स, ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ी, पॉपुलेशन के चलते नीड्स बढ़ी, नीड्स कब ग्रीड्स में कन्वर्ट हो गए हमें पता नहीं चला। हमने क्या करा, ज्यादा से ज्यादा पेड़ काट दिए, ह्यूमन सेटलमेंट के चलते हमने घर बनाए लोगों के, मतलब हमने घर बनाए लोगों के घर बढ़े, लेकिन उन जानवरों के घर को आपने क्या कर दिया, एक तरह से पूरी तरह से डिस्ट्रक्ट कर दिया। रोड्स बनाए, माइनिंग करी, ये सारी चीजों के चलते क्या है, आपने बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन किया, उनके हैबिटाट में घर खत्म हुए तो जानवर भी खत्म हुए। फिर अगली चीज क्या है, pressure on forest mounted due to lopping of fodder and fuel wood and removal of small timber by local people. अब देखो कहीं ना कहीं इसमें हम कह सकते हैं कि जो फॉरेस्ट कम्युनिटीज हैं, लोकल पीपल जो हैं, तो उन्होंने भी क्या किया, उन्होंने भी जानते हुए ना जानते हुए, अनजाने में जानते हुए, सारी चीजों को मतलब ऑब्जर्व ना करते हुए क्या कर दिया उन्होंने, थोड़ा सा डिस्ट्रक्शन पहुंचा दिया। कैसे? तो जैसे आप देखेंगे जो लोकल पीपल है तो उन्होंने lopping of fodder and fuel wood, lopping of, lopping मतलब क्या, छीलना, छाटना जिसे बोलते हैं ना, लकड़ी। अब जैसे क्या है कि पेड़ पे चले गए, आप पूरा पेड़ नहीं काटो लेकिन आ, सारी पत्तियां वगैरह सब छाट के ले आए फॉडर के रूप में, तो lopping of fodder, fuel wood and removal of small timbers, जो छोटा मोटे पेड़ हुआ करते थे उन्हें काट दिया। तो उसके चलते क्या है कि फॉरेस्ट एरिया जो उसके ऊपर आपने प्रेशर क्रिएट किया है, फॉरेस्ट एरिया को डिस्टर्ब किया। फॉरेस्ट एरिया डिस्टर्ब होगा मतलब Wildlife के आपने घर को डिस्टर्ब कर दिया है, मानते हो इस चीज को?
फिर क्या है, grazing by domestic cattles caused an adverse effect on wildlife and its habitat. अब देखो क्या है कि डोमेस्टिकेशन बढ़ता चला गया, ह्यूमन बींग्स जब बढ़े ना तो उन्होंने जानवरों को पालना भी चालू कर दिया, तो हमारे पास बहुत सारी गाय होने लगी, हमारे पास बहुत सारी भेड़ बकरी सारी चीजें होने लगी। अब ये हो तो गई है बहुत सारी, इन्हें खिलाओगे क्या, तो इन्हें हम ग्रेजिंग के लिए छोड़ देते हैं। अब जब ग्रेजिंग के लिए जाती थी तो ग्रेजिंग के चलते क्या है कि सॉइल इरोजन हुआ बहुत ज्यादा। अब ऐसा तो नहीं है बढ़िया नाइफ और स्पून लेके जाएँगे वो कि बढ़िया बराबर काट के खाएँगे घास को, वो क्या करते हैं, वो तो बस खींचते जाते हैं ग्रेजिंग के चलते। अब उसके चलते सॉइल इरोजन, टॉप सॉइल बह गई, टॉप सॉइल बह गई तो जो फॉरेस्ट एरिया वहाँ पे डेवलप हो रहा था वो फॉरेस्ट एरिया में सॉइल इरोजन हुआ, तो एक बार वो पेड़ कट गया तो वापस से पेड़ लगे नहीं। अब क्या है, बंजर जमीन, बंजर जमीन पर जानवर कहाँ से रह लेगा बताओ, ठीक है। तो एक ये भी रहा कि ये, आ, ग्रेजिंग जो हुई ना, grazing by domestic cattle caused an adverse effect on wildlife and its habitat, ठीक है। तो डायरेक्ट इंपैक्ट हैबिटाट पे हुआ और हैबिटाट खत्म होने के बाद Wildlife के ऊपर भी इंपैक्ट होना तय है। ये आ गया समझ में वाला पॉइंट। और क्या रीजन रहा देखो, hunting was taken up as a sport by elite and hundreds of wild animals were killed in a single hunt, now commercial poaching is rampant. एक समय में क्या था, देखो आज तो हंटिंग क्या है, बैन हो गई है, मान लो हंटिंग बैन हो गई, बड़े-बड़े लोग भी एक बार अगर शिकार पर निकल गए, समझ रहे हो, तो बड़े-बड़े लोगों तक को आज क्या करना पड़ता है, कोर्ट जाना पड़ता है हंटिंग के चक्कर में। तो, तो हंटिंग को तो गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम करा कि हंटिंग को बंद कर दो, लेकिन क्या हो रहा है, इलीगल तरीके से आज भी लोग हंटिंग कर रहे हैं। पहले इसे अलाइट स्पोर्ट्स की तरह कंसिडर किया जाता था। टेंथ class में अगर आपको ध्यान हो, नाइन्थ class में अगर आपको ध्यान हो, आपने पढ़ा होगा फॉरेस्ट सोसाइटी वाले chapter में कि ऐसे भी धुरंधर, ऐसे भी तीस मार खान हुए हैं जिन्होंने अकेले इंसान ने चार चार पांच पांच हजार टाइगर को मार दिया। आज जितनी पॉपुलेशन नहीं उतने टाइगर उड़ा दी एक इंसान ने। अब सोचो ये किस लेवल पे, किस इंटेंसिटी पे नुकसान पहुँचाया है। ये ब्रिटिश आते थे, ठीक है, तो क्या करते थे, हाथी पे बैठ गए आठ दस बीस सैनिक रैली और बोलते कि हम मतलब करेज दिखाएँगे, जानवर को जाके मारते थे कहां पे, जंगलों में। जब इस तरह से क्या है कि अलाइट स्पोर्ट का एक पार्ट हो गया हंटिंग, तो वही चीज है। पहले राजा महाराजा जैसे हंटिंग, देखो हंटिंग का कंसेप्ट मैं बताता हूं। पहले ऐसा होता था कि कोई आदमखोर जानवर घुस गया जिसने इंसानों को हमला करना चालू कर दिया, तो राजा महाराजा बोलते थे कि हम जनता की सेवा में उसे मार दे रहे हैं, ठीक है, जनता की सेवा में मारा। लेकिन वो कब कह सकते हैं, नीड कब ग्रीड में बदल गई। पहले जरूरत थी इसलिए मार रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने बोला कि नहीं नहीं शौर्य दिखाएँगे, ठीक है, शौर्य दिखाएँगे और मारने चले जाते थे, मारना चालू कर दिया। वो मारते गए, ऐसा मारते गए, ऐसी हंटिंग करते गए कि उन्हें स्पीशीज ही खत्म कर दी, पूरी की पूरी स्पीशीज उड़ा दिए। चीता एक समय पे हुआ करता था, शायद 1952 या 62 तक, I am not clear about that, ठीक है, 52 या 62 तक इंडिया में चीता पाया जाता था। इंडिया ऐसा देश था जहाँ पे टाइगर, लॉयन, चीता तीनों चीजें पाई जाती थी, लेकिन हमने क्या कर दिया, इतने चीता मार दिए कि उड़ाई दिए, उन्हें गायब कर दिए यहाँ से, ठीक है। तो हंटिंग जो है वो एक स्पोर्ट्स की तरह कंसीडर किया जाता था, जिसके चलते क्या है, wild animals were killed in a single hunt.
100, 200, 400, 500 जानवर मार दिए जाते हैं सिंगल हंट में। अब वो हंटिंग आज कहीं ना कहीं काबू की है थोड़ी सी आपने, तो आज क्या समस्या आ रही है, कमर्शियल पोचिंग इज रैम्पेंट, ठीक है। तो कमर्शियल पोचिंग क्या है, मतलब किडनैपिंग एक तरह से। किसकी किडनैपिंग? अब फिरौती तो मांगने से रहे आप कि हाथी के बच्चे को पकड़ लोगे तो हाथी से फिरौती मांग लोगे। आप क्या कर रहे हो कि जानवरों को आज पोचिंग हो रही है, आप उन्हें किडनैप कर ले रहे हो, एक तरह से सर्कस में ले जा रहे हो, आप उनके बॉडी ऑर्गन्स निकाल ले रहे हो, ये सारी चीजें हो रही है। आज ये एक बड़ा थ्रेट है Wildlife के सामने, ठीक है। इस कारण से Wildlife की पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। आया ना समझ में? फिर क्या है, इंसिडेंस ऑफ फॉरेस्ट फायर। अब कहीं ना कहीं नोइंगली अननोइंगली, कभी नेचुरली कभी ह्यूमन मेड फॉरेस्ट फायर हो जाती है, जिसके चलते हैबिटाट पूरे के पूरे हैबिटाट डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया में जो अभी रिसेंटली फॉरेस्ट फायर हुआ था तो उसका एक एग्जांपल आप जानते हो, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, अमेजॉन। तो ये जो एरियाज जब जले तो आप सोचो सिर्फ पेड़ नहीं जले, कितनी ही स्पीशीज जल गई उसमें, जानवरों की भी, पौधों की भी, सब चीजों की। ये बड़ा चैलेंज रहा है, ठीक है। तो अब कंक्लूड क्या करेंगे, therefore it is being felt that conservation of wildlife is of great significance to the national as well as world heritage along with promotion of eco tourism. तो अगर आज हम देखें कि आज हमें क्या है, इसे प्रिजर्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप कंजर्व करोगे तो वो आपके नेशनल सिग्निफिकेंस के लिए जरूरी है, वर्ल्ड हेरिटेज के लिए कि वर्ल्ड वाइड हाँ ये ये कभी पाया जाता था, नहीं तो क्या होगा, आज से ज्यादा दूर नहीं है, आज से 30 साल बाद आप आपके बच्चों को क्या दिखाओगे कि एक वीडियो बना हुआ रहेगा, तो वो वीडियो में दिखा दोगे देखो बेटा ऐसा शेर होता था कभी, ठीक है, तो उस तरह से कहानी रह जाएगी बस। तो सोचना कभी इस बारे में, किताब से बाहर निकल के देखना, सोचना, समझना चीजों को कि क्यों जरूरी है इन सारी चीजों को प्रिजर्व करना। साथ ही साथ ये इको टूरिज्म को बढ़ावा देता है। इको टूरिज्म मतलब क्या है, पर्यावरण पर्यटन, ठीक है। पर्यावरण पर्यटन मतलब क्या है कि लोग जब ये चीजें रहेगी, फॉरेस्ट रहेंगे, Wildlife रहेंगे, तभी तो लोग घूमने देखने जाएंगे, नहीं तो क्या देखोगे। आ गया समझ में? फिर वाटर पार्क में घूमते रहना बस। तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा Wildlife के बारे में। Next video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, Next video में कंजर्वेशन के लिए क्या किया गया है उस चीज को समझेंगे। आशा करता हूं यहां तक आपको चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पर class फोर्थ से class 12th तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं। सबसे मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available है यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.